आदमी लोग या बोईस लोग ये वीडियो देख रहे हैं तो पहले ही स्किप कर दीजिए क्योंकि आप लोगों के लिए वीडियो नहीं है और कभी-कभी पीरियोड सिर्फ देर दिन आता है एक दिन आता है दो दिन आता है बस ख़त आज के व्लोग में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है तो चलिए आज का व्लोग शुरू करते हैं दोस्तों कैसे आप सब लोग आप सब लोग बहुत ही खुश आबाद और मज़े में होंगे और ऐसा कुछ कर रहोंगे कि आपके महबाप आपसे उमीद लगाए होंगे म आप सब की नेक और जाय समन्ना को कुबूल करें तो फाइनली आज का जो व्लोग है बहुत ज़्यादा खास होने वाला है दोस्तों मैं आपको एक खुश कबरी देने वाली हूँ कि मेरे जो इंस्सेग्रान पे हैं 20,000 फॉलोवर्स हो चुके हैं माशालला माशालला बहुत मैंना करने के बाद अगर आप चाहें तो वहाँ पर मुझे आप फॉलो कर सकते हैं तो एक चीज़ मैं आपको बता देती हूँ कॉमान है नॉर्माल है मैंने वहाँ पर दाली ती क्वेशन आंसर 20,000 फॉलोवर्स होने की खुशी में तो मैं एक चीज़ बता दू जो मैंने क पर मुझे बहुआ सारे खुशन आंसर नॉर्मारण दाली थी यह पर मुझे टीन और देंक बना नाव को आन से वैडियो कीोन अगरा यह मिद्या की ठीक तो तो मैं ने सुझए टॉपिक पर घुलोग के घृ बढ़ जो की बहुत जादाज इंपॉर्टेंथे दोस्तों के अंदर ब्लेडिंग क्यों होती है और पीरियड्स डीले क्यों होते हैं साथ में और पीरियड्स क्राइम इतने जादा आते हैं कि बताने सकते हैं काम अगर नहीं होता है और पीसी ओडी क्या होता है क्यों होता है तो जादा पीरियड्स यानि जादा ब्लेडिंग के लिए क् अगर आप चाहे तो अपनी फीमेल फ्रेंड के साथ अपनी वाइफ के साथ लड़कियों के साथ शैल कर सकते हैं कोई प्रॉब्लम महीं है तो देखो मैं अपना टीनेज का बताती हूँ जब मैं 17-18 की थी तो मेरे साथ भी ऐसी प्रॉब्लम्स होती थी अब पहले तो देखो सबसे पहले चीजे में आपको यह बता दू कि जो हम लोग सोचते हैं जो हमारे दिमाग में रहता है वही चीज हमारी बॉड़ी में इफ्रेक्ट करती है तो इसलिए बोलते हैं कि सब अच्छा सुनो अच्छा सोचो अच्छा बोलो तो देखो मैं नॉर्माल व्लोगिंग करती हूँ मुझे जाद एकता नौलिज नहीं है वीडियो एडिटिंग के बारे में तो यहां पर मैंने थोड़ा सा नोट बना ली हूँ इसके अंतर मैंने डीटेल लिख के रख्या हूँ कि आपके साथ कौन कौन से चीज़े श्यायर करना है हाँ अगर आपको कोई भी डाउट आए ना आप मुझे बेजिज़क पूछ सकते हैं यहां पर भी कमेंट करके पूछ सकते हैं और डायरेक्ली आप मुझे इंस्टा प अमझे परीट्ण में हुता है इतना पेन होता है कि इनसान बरदास्नी कर सकता है वह अग्या रख्या नी जाता है थैक है हमारे बॉड्स हलकि även मुझे कि सबकी बॉडि के अनदर होते हैं किसी को 21 देज में पीड़ साता है किसी को 30 देज में पीड़ साता है किसी को 45 देज में पीड़ साता है तो सबसे पहले आपको टिक कर लेना है बहुत सारी लड़किया भूल जाती है तो अब बात करते हैं इस रेगुलर पीरिट्स क्यों होते हैं तो इसलिए होते कि आपके बॉड़ी के अंदर ब्लड नहीं होगा ब्लड आपकी बॉड़ी प्रेडूस नहीं करेगी तो आपको प अगर आप अनहील्दी चीज़े खाते हैं तो उससे भी आपकी बॉड़ी के अंदर ब्लड नहीं होगा आपकी बॉड़ी क्लीन नहीं होगी बाहर की चीज़े खा रहे हैं फास्फूट खा रहे हैं ये खा रहे वो खा रहे तो उससे भी आपकी बॉड़ी से एफेक्ट कमी होगी आपकी बॉडि में 250 अच़्ेटे अट ब्लकत धों के बढ़े ह accountable बॉड़कोषन उसका अफ का अपको अच्छ बॉड़क्ली है आपको पहले क्या करना है जितना अच्छा चीज़े आपको घर के खाने में मिलेगे, ठीक है, चलो आप ठीक है, हफते में दो बार तीन बार खा लिए, इस ओके, क्योंकि इंसान की बॉड़ी वो डाइजेस्स कर देगे, अगर आप बाहर का चीज़े रोज खाएंगे ना, तो इससे आपको बहुत, मत अगर आपका वेड जादा है, तो आप उससे वेड भी कम कर सकते हैं, क्योंकि मैं जो हूँ, मैं डेली, हलका गरम, गुनगरा पानी पीती हूँ, जबकि मेरा 55 kg है, ठीक है, क्योंकि मुझे अपनी बाडी को मेंटेन करके रखना है, ठीक है, इसलिए जरूरी नहीं है कि पत मैं अगर को आपके स्कीन को आप एंदर की स्कीन को बहुत ही बसक्ता है, यह बहुत बनाणा, फिर अब देखो बारिश का टाइम हे आप लोग घरमे रहते होंगे खाना खाने के बाड़, जादा टहलते बाहलते होंगी, जो अगर आपको स्वेटिंग नहीं होती है, यह ब लिए जैसे आपको क्या करना है जैसे आपको क्या करना है जैसे आपको पीरियर्स आने, एक हफता बचाया ना तो दिन कंटिनियूसली क्या करना है पीरिट्स के दस दिन पहले या एक हफते पहले रात में एक गिलास पानी में आपको इस पाउडर को भीगो के रख देना है अगर आपके पास गुड़ है तो आपके पास गुड़व के इसलिए उसको सजिश कर रहे हुए इसे भी आपका बलड़ अच्छा होगा आपको दर्द वग्धेरा नहीं हो अब बात करते हैं पीरेट्स क्रायम की बहुत ज्यादा पेन होता है आपको समझ में नहीं करूँ जब आपको पीरेट्स आना है स्चार्ट हो जाएंगे ना पैरों को गरम पानी में रखती हूँ और ज्यादा से ज्यादा में हलका गुंगुना पानी पीना प्रिफर करती हूँ क्योंकि इसमें आपकी बॉड़ी पूरी क्लीन होती है अगर आपको पीरेट्स अच्छे से नहीं आएंगे तो आपको एक्नी आने लग जाएंगे आपको पीसी ओडी भी हो सकता है पीसी ओडी बहुत खतरनाक प्रॉब्लम होती है हां अगर आपको यह सारी चीजे करने के बाद भी अगर आपको प्रॉब्लम नहीं जा रही है आपको लेट और कम पीरेट्स आ रहे तो आप डॉक्टर को जाके दिखाएं ठीक है पहले आप घर मे बीस को नहीं आया चिद्धा आया दो तारीक को चार तारीक को यह मुकसान देता है सबसे बले देखो आपको डाइट का बहुत जादा ख्यार रखना होता है पीरेट्स के टाइम पर कि नेसरली चीज़ा आपकी बाडी में होती है और हां अगर अब तक आपने मेरे लाया व बीस का बहुत बढसे मंगें आपकी जिकर कर सकते हैं चैली कर दूंकि आक्ना पाड़ को ठीक आप नहीं खुतिए किसमें आपकोर को मेरे व्लोक्स की नोडिकीशन.